हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome to advance kala। आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे और घर पे होंगे। देखिए दोस्तों, आज फिर से मैं आपके लिए लेके आई हूँ साड़ी का reuse. तो ये साड़ी का पल्लू है और जिसकी साड़ी का मैंने यूज़ कर लिया और ये पल्लू बचा हुआ था, ये शिफॉन की साड़ी और बहुत ही सॉफ्ट कपड़ा है। देखिए यहाँ पे और रबर प्रिंट की इसमें डिज़ाइन की हुई है। तो इसमें से हम बहुत ही आसान तरीके से बेबी ड्रेस बनाएंगे। तो सबसे पहले ये देखिए यहाँ से ये जो ये है इस तरीके की पूरी साड़ी थी और ये पल्लू है साड़ी का। तो हम इसे अलग कर लेंगे, सबसे पहले कट कर लेंगे और अलग कर लेंगे। तो देखिए मैंने अलग कर लिया है। अब देखिए ऐसे हमें फोल्ड करना है और दो पार्ट में हमें डिवाइड करना है। देखिए इस तरीके से फोल्ड करना है और सेंटर में से हमें दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है। बहुत ही आसान है, कोई भी बना लेगा। तो यहाँ पे मैंने ऐसे दो पार्ट में डिवाइड किया है और नीचे ये हम इसको अंडे बोलते हैं जिससे रेशा नहीं निकलता, तो वो है, इसीलिए वहाँ पे हम फोल्ड नहीं करेंगे। और इसका मैं आपको नाप बता देती हूँ। तो यहाँ से 22 इंचेस है और यहाँ से है ये 32। अब हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे दोनों पार्ट में ये हम इलास्टिक कट कर लेंगे। और ये मेरी बेबी के टॉप, पुरानी टॉप का था जिसका मैंने नाप ले लिया है और ये सिक्स मैंने इलास्टिक कट की है। और अब हम ऊपर की ओर से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे ऊपर की ओर से फोल्ड कर लिया है हमने। अब हमें इलास्टिक लेनी है। अगर आप टॉप का नाप नहीं लेना चाहते तो आप अपनी बेबी का जो भी कमा ऊपर का पार्ट है वहाँ से नाप ले लीजिए। वहाँ से आप वन इंचेस कम कट करेंगे तो चलेगा। और इलास्टिक को हमें ऊपर से वन इंचेस रख के ऐसे सिल लेना है खींचते हुए। और उसके बाद दूसरी इलास्टिक लगानी है, फिर तीसरी, तीन इलास्टिक हमें वन बाय वन ऐसे लगा लेनी है। देखिए खींचते हुए हमें लगाना है और दूसरा पार्ट भी हमें ऐसे ही रेडी करना है। तो देखिए दोस्तों, दोनों हमारे पार्ट रेडी हो गए हैं, आगे और पीछे की। अब मैं दो स्ट्रिप कट कर रही हूँ जिसका नाप है यहाँ से नाइन इंचेस है और यहाँ से है ये फाइव इंचेस। अब कैसे करना, ऐसे फोल्ड करना है और दूसरी साइड फोल्ड करना है और ऐसे तीसरी बार फोल्ड करके हमें सिलाई करनी है। दोनों स्ट्रिप हमारी रेडी हो गई है। अब हमें पहले का जो साड़ी का ये पल्लू का पार्ट है उसे लेना है। अब हम इसे फोल्ड करके एक देखिए ऐसे फोल्ड करना है और सेंटर में हमें मार्क कर लेना है इस तरीके से। मार्क करने के बाद जो भी मार्क किया है उससे साइड में टू इंचेस पे एक और मार्क करेंगे, दूसरी साइड भी हम वैसे ही मार्क कर लेंगे। और जो दूसरा पार्ट है उसमें भी हमें सेम मार्क करना है। देखिए आप इस तरीके से मार्क कर सकती हैं।
और दोस्तों, ये मेरी मम्मी की साड़ी थी जिसका मम्मी ने यूज़ किया था और पल्लू बचा था जिसका मैं यूज़ कर रही हूँ। अब हम यहाँ पे ऐसे मार्क किया है, वहाँ पे स्ट्रिप अटैच करेंगे। देखिए, इसे सिलाई करके जोड़ लेना है। अब हम दूसरा पार्ट है, उसे भी उसी तरीके से देखिए ऐसे जहाँ पे मार्क किया है, वहाँ पे स्ट्रिप को अटैच कर लेंगे। अब देखिए दोनों स्ट्रिप अटैच हो गए, इसे हमें ऐसे पकड़ना है और साइड में सिलाई कर लेनी है। उसी तरीके से दूसरी साइड भी हम सिलाई कर लेंगे। और ये थोड़ा सा थिक कपड़ा था, इसीलिए मैंने इसके अंदर अस्तर नहीं डाला है। और बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा कपड़ा है ये साड़ी का। अब देखिए इसे मैंने सीधा कर लिया है और हमारा बेबी ड्रेस रेडी हो गया है। सात से सिक्स ईयर गर्ल के लिए मैंने बनाया है। दोस्तों, आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं ऐसे नए आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।